अब देखो, ये बात तो आप लोग जानते ही हो कि इस साल हमें एसआरके की तीन मूवीज देखने को मिलनी थी। सबसे पहली पठान, फिर जवान और फिर डंकी, जिसमें से दो मूवीज तो हमें देखने को मिल ही चुकी हैं एंड दोनों ही मूवीज ने थाउजेंड करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी किया है। जिसके बाद सवाल निकल के आता है कि क्या एसआरके की तीसरी मूवी यानी कि डंकी इस लेवल को क्रॉस कर पाएगी या फिर नहीं। और क्योंकि अब डंकी ऑफिशियली थिएटर्स में आ चुकी है तो इस सवाल का जवाब भी हमें साफ साफ नजर आने लगा है। तो प्रेजेंट टाइम पर बात कुछ ऐसी है कि डंकी ने अपने डे वन पर डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया है करीबन थर्टी करोड़ का, जो कि इसे इस साल की सातवीं सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली मूवी बनाता है। सबसे पहली है Jawan with the box office collection of 75 crore. उसके बाद है Animal, Pathaan, Tiger three, Gadar two and Adipurush, जो कि जैसे तैसे 36 करोड़ का बिजनेस कर ली थी। एंड उसके बाद है Dunki with the box office collection of approximately 31 to 32 crore. हालांकि अगर देखा जाए तो ये कलेक्शन एसआरके की इस साल की बाकी मूवीज से काफी कम है, जिसके पीछे का बस एक ही रीजन है कि डंकी कोई एक्शन मूवी नहीं है बल्कि एक फैमिली एंटरटेनर है, जिसको लेकर ऑडियंस की रिव्यूज भी काफी अच्छे खासे निकल के आ रही हैं। और अगर मैं अपनी बात करूं तो ये मूवी आपको फर्स्ट हाफ में काफी ज्यादा हंसाएगी और सेकंड हाफ में उतना ही इमोशनल भी करेगी। कम से कम मूवी ऐसी तो है कि इसे आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं। मूवी की सबसे बेस्ट चीज़ है एसआरके की परफॉर्मेंस और साथ ही उनके बाकी को एक्टर्स की भी। हालांकि ये मूवी थ्री इडियट से ज़्यादा या फिर उसके जैसे लेवल की नहीं है, पर फिर भी ये आपको जैसा प्रॉमिस करती है उससे ऊपर ही डिलीवर करती है। यानी कि आसान भाषा में डंकी एक मस्ट वॉच मूवी है जो कि आपको एक बार अपनी फैमिली के साथ बैठकर ज़रूर से देखनी चाहिए। हालांकि अगर देखा जाए तो इतनी अच्छी होने के बाद भी ये मूवी शायद ही थाउजेंड करोड़ का मार्क क्रॉस कर पाएगी। और बाकी आप में से किस किस ने मूवी देख ली है तो नीचे अपने रिव्यूज कमेंट करना मत भूलना कि ये मूवी आपको कैसी लगी। जिसके बाद अगर बात करें सलार के बारे में, जो कि डंकी के ठीक एक दिन बाद यानी कि 22 दिसंबर को ऑफिशियली थिएटर्स में आ गई है। एंड फिलहाल के लिए इस मूवी को लेकर जो रिव्यूज निकल के आ रही हैं वो ठीक से ही हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। लगभग सभी का यही कहना है कि मूवी का फर्स्ट हाफ काफ़ी स्लो था, एक्शन सीन्स की थोड़ी बहुत कमी है एंड मूवी का सेकंड हाफ काफ़ी अच्छा है जिसमें कि आपको अच्छे खासे ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिल जाती हैं। यानी कि अगर देखा जाए तो मूवी को लेकर जैसा कि प्रॉमिस किया गया था ये मूवी उतना ही या फिर उससे थोड़ा कम ही डिलीवर कर पाई है कुछ क्रिटिक के हिसाब से। जिसके बाद सबसे बड़ा सवाल निकल के आता है कि इस मूवी के डे वन का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कितना हुआ है। तो क्योंकि मूवी कल ही रिलीज हुई है इसीलिए कोई एग्जैक्ट फिगर बता पाना काफ़ी मुश्किल है। अगर आ गए होंगे तो मैंने स्क्रीन पर लगा भी दिए होंगे। तो फिलहाल के लिए जो अपडेट निकल के आ रही है उसके हिसाब से सलार ने अपनी रिलीज डे के दिन वर्ल्ड वाइड 175 से लेकर 180 करोड़ का बिजनेस किया है। साथ ही अगर बात करें डोमेस्टिक Box office Collection के बारे में तो ऐसा कहा जा रहा है कि मूवी ने करीबन 135 करोड़ का बिजनेस किया है, जिसमें से करीबन 45 करोड़ की अर्निंग आई है सिर्फ ऑनलाइन टिकट बुकिंग से। हालांकि इन दो मूवीज का कंपैरिजन करना बनता नहीं है क्योंकि दोनों का ही जॉनरा काफ़ी ज़्यादा अलग है, पर फिर भी डंकी ने अपने डे वन पर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया है करीबन 58 करोड़ का। एंड जो अपडेट है उसके हिसाब से सलार ने अपने डे वन में world wide box office collection achieve किया है करीबन 180 करोड़ के आसपास का, जो कि अगर देखा जाए तो दोनों ही मूवीज के Box office Collection में एक काफ़ी ह्यूज डिफरेंस है एंड दोनों के जॉनरा में भी एक ह्यूज डिफरेंस है। पर फिर भी अगर आपको इन दोनों में से कोई एक मूवी चूज करनी है तो कौन सी करोगे, तो नीचे उसके नाम के आगे हैशटैग लगाकर कमेंट करना मत भूलना।
<laughs>